मोदी 2 के एक साल पूरा होने पर लगातार आप चर्चाएं देख रहे हैं, लेकिन अब बड़ी खबर आपको बता दें, विमान के पायलट के corona पॉजिटिव होने के कारण एयर india का विमान मॉस्को से खाली ही लौट आया। विमान के उड़ान भरने के बाद पायलट की corona रिपोर्ट आई, फिर बीच रास्ते में ही पायलट को विमान लौटाने का संदेश भेजा गया। एयर india का विमान मिशन वंदे भारत के तहत मॉस्को से भारतीय नागरिकों को लाने गया था। बड़ी खबर इस वक्त की है, खाली फ्लाइट को लेकर बीच सफर से पायलट को लौटना पड़ा क्योंकि उसकी रिपोर्ट आई और वो रिपोर्ट corona की पॉजिटिव निकली। वंदे भारत फ्लाइट का ये पायलट जो corona पॉजिटिव निकला है, दरअसल मॉस्को से भारतीयों को वापस लाने के लिए ये विमान उड़ा था, लेकिन रिपोर्ट आने के बाद खाली ही लौटना पड़ा। हम रुक रहे हैं इसी के साथ एक ब्रेक के लिए, लेकिन लगातार बने रहिए हमारे साथ क्योंकि एजेंडा aaj tak में मोदी 2 के एक साल पूरा होने पर लगातार चर्चाएं और इंटरव्यूज जारी हैं। देखते रहिए aaj tak.
तो अब लॉकडाउन नहीं बल्कि अनलॉक 1, जी हां, इसी की तैयारी है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, 8 जून से अनलॉक 1 का सरकार ने ऐलान कर दिया है, यानी अब लॉकडाउन खत्म हो रहा है। 8 जून से मॉल, इसके अलावा जो धार्मिक प्रतिष्ठान है वो भी खुलेंगे। 8 जून से अनलॉक 1 का सरकार ने ऐलान कर दिया है। इसमें क्या क्या खास बातें होंगी वो आपको बता देते हैं। ये देखिए, सिलसिलेवार तरीके से जो धार्मिक स्थल है उसे खोलने की अनुमति दी जाएगी, लेकिन कुछ नियम और शर्तों के साथ। इसके अलावा होटल और रेस्टोरेंट को भी खोलने की इजाजत दी जाएगी अनलॉक 1 में। एक और अहम फैसला यह लिया गया है कि अब शॉपिंग मॉल भी खुलेंगे। हालांकि आपको बता दें, सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना होगा। स्कूल कॉलेज को भी ग्रीन सिग्नल, ये फेज 2 में होगा। अनलॉक 1 को भी अलग अलग फेज में बांटा गया, ये हम आपको फेज 2 के बारे में बता रहे हैं। फेज 2 में कोचिंग संस्थान भी खुलेंगे, ये दो बड़ा निर्णय। इसके अलावा ट्रेनिंग सेंटर को भी खोलने की इजाजत दी जाएगी। और अगर हम फेज 3 की बात करें तो फिलहाल तय नहीं है कि इसमें क्या क्या होगा, कई तरह के कयास जरूर लगाए जा रहे हैं। ये अनलॉक 1 में 3 अलग फेज, हालांकि फेज 3 की तारीख तय नहीं है, लेकिन आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय जो उड़ान है उसे इजाजत मिल सकती है। इसके अलावा मेट्रो और थिएटर को भी अनुमति दी जा सकती है। जिम और स्विमिंग पूल की बात की जाए तो यहां भी खोलने की अनुमति दी जा सकती है। तारीख लेकिन इसकी तय नहीं है। एक बार फिर से आपके सामने स्पष्ट कर दें, ये फेज 3 की बात हो रही है और इस बारे में कुछ भी अभी स्पष्ट तौर पर नहीं कहा गया है। नए आदेश में बहुत सारी छूट तो है, लेकिन corona की समस्या के मद्देनजर बहुत सारे मामलों में एहतियात के भी इंतजाम किए गए हैं।
जी हाँ, बिल्कुल। कल मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कह दिया था कि अब ये ज़रूरी है कि फेज़ वाइज रिलैक्सेशन किया जाए, क्योंकि इंडेफिनेट समय के लिए आप सब कुछ बंद करके नहीं रख सकते। पश्चिम बंगाल सरकार के लिए सबसे बड़ी मुसीबत ये है कि और ये कहा जा रहा है बार बार तृणमूल सरकार की ओर से कि राज्य का कोई रेवेन्यू नहीं है, पिछले 2 महीनों में सब कुछ बंद रहा इकोनॉमिक एक्टिविटी, और उसके साथ साथ साइक्लोन अम्फान आने से बहुत ज़्यादा क्षति पहुंची है और इसीलिए उसको भरपाई के लिए रेवेन्यू जनरेट करना बहुत ज़रूरी है। और यही कारण है मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने ये कहा है कि जून के 8 तारीख से 50% से 70% बढ़ा दिया जाएगा जो एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन है प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर में। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कह दिया है कि बाकी जितने भी नॉन कंटेनमेंट जोन है उसमें ऐलान ऑलरेडी कर दिया गया था कि वहां पे लोग छोटे दुकान ही नहीं बल्कि बड़े दुकान भी खोल सकते हैं। लेकिन जिस तरह का गाइडलाइन आज MHA से आया है कि आप शॉपिंग मॉल्स भी खोल सकते हैं, तो शायद कुछ दिनों में पश्चिम बंगाल सरकार भी इस पर बातचीत करेगी और नया डिसीजन जो है पश्चिम बंगाल सरकार की ओर से शायद वो कुछ दिनों में हमें मिल सकता है।
जी, इस वक्त अपने दर्शकों को बता दें कि अब एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने के लिए किसी तरह के पास की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। 1 जून से तस्वीर बदल जाएगी। अनलॉक 1 की दिशा में भारत कदम बढ़ा रहा है और फेज वाइज एक एक करके चीजें खोले जाने की तैयारी है। पहले फेज में 1 जून से 8 जून तक, उसके बाद दूसरे फेज में स्कूल, कॉलेज, शैक्षणिक संस्थान खोलने का फैसला ये राज्य सरकारें करेंगी, लेकिन उस दौरान मेट्रो सेवा, जिम, पार्क, सिनेमा बंद रहेंगे। और थर्ड फेज में इन चीजों को खोलने पर सरकारें फैसला करेंगी और साथ ही अंतर्राष्ट्रीय उड़ान के लिए भी फैसला तभी होगा, मेट्रो के लिए भी फैसला तभी होगा और उसकी गाइडलाइंस भी अलग से जारी कर दी गई हैं। लेकिन
दोस्तों, पसंद आया ना? ऐसे ही प्यारे प्यारे लाजवाब वीडियोस देखने के लिए प्लीज आपके मम्मी पापा से सब्सक्राइब करने के लिए कहिए ना। हम और भी मजेदार वीडियोस आपके लिए ला रहे हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, फिर मिलेंगे।